दोस्तों, यदि आप electric geyser installation करवाना चाहते हैं या फिर आपके घर में पहले से ही electric geyser installation किया हुआ है तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि electric geyser को कैसे यूज़ करना चाहिए, electric geyser को इंस्टॉलेशन करने के बाद कब ऑन करना चाहिए और, और रेगुलर कब ऑन करना चाहिए, कब ऑफ करना चाहिए। और electric geyser में दो वाल्व होते हैं, एक इनलेट और एक outlet valve होता है। और इनलेट और outlet valve को कब बंद करना चाहिए, कब चालू करना चाहिए, इन सभी के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, यदि आप electric geyser को इंस्टॉलेशन करवाते हैं या इंस्टॉलेशन करते हैं तो उसमें इनलेट और outlet pipe को भी कनेक्ट करते हैं। तो इनलेट और outlet pipe को कनेक्ट करने के बाद उसमें इनलेट और एक outlet valve लगाते हैं।
तीन चार घंटा पूरा
तो उसमें इनलेट और outlet valve को ऑन कर लेना चाहिए दोनों ही वाल्व को, जिससे कि इनलेट वाल्व से Geyser में पानी भराएगा और outlet valve से Geyser में पानी फुल भरने के बाद ओवरफ्लो की तरह outlet pipe से होते हुए outlet valve से गर्म पानी का जो नल होता है उसमें आता है।
चालूच रखा।
तो Geyser के इनलेट और आउटलेट दोनों वाल्व को ऑन करने के बाद जब तक Geyser के outlet valve से पानी नहीं आता है, यानी कि outlet pipe से पानी नहीं आता है, जिसमें कि हमने जो गर्म पानी का नल लगाया हुआ होता है उस नल को खोल लेना है, जिसमें कि Geyser में कोई एयर नहीं रहेगी और एयर आउटलेट से होते हुए निकल जाएगी। क्योंकि जब हम नया Geyser installation करते हैं तो वह खाली Geyser होता है। Geyser में जो पानी की टंकी होती है वह खाली होती है, तो उस खाली टंकी में एयर रहती है। तो जब हम Geyser को inlet pipe से कनेक्ट करते हैं और इनलेट वाल्व को ऑन करते हैं तो उस समय Geyser में inlet pipe से पानी भराता है, तो उसमें एयर outlet valve से होते हुए बाहर निकलती है। और यदि हम Geyser में outlet valve को ऑन नहीं करेंगे, केवल Geyser को भरने के लिए हम यदि इनलेट वाल्व को ऑन करते हैं तो Geyser में एयर रहती है, तो एयर के प्रेशर के कारण Geyser पानी का भराएगा नहीं। तो इसीलिए हमें Geyser में outlet valve को भी ऑन करना चाहिए। और यदि आप Geyser में outlet valve नहीं लगाते हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होती है, डायरेक्ट आप एक निप्पल लगा के भी कनेक्ट कर सकते हैं connection pipe को। तो इस तरह से Geyser installation करने के बाद Geyser में पानी भरने के लिए Geyser का आउटलेट और इनलेट दोनों वालों को ऑन कर लेना चाहिए। और जो हॉट वाटर का नल होता है, गर्म पानी के लिए जो नल होता है, Geyser के आउटलेट का जो नल होता है, उसे भी हमें ऑन कर लेना चाहिए, जिससे कि Geyser में पानी भराएगा। और Geyser में inlet pipe से पानी भराता है और outlet pipe से Geyser Geyser में पानी फुल भरने के बाद ओवरफ्लो की तरह outlet pipe से बाहर निकलता है। जिसमें कि Geyser में दो पाइप होते हैं, जो कि एक इनलेट और एक outlet pipe होता है। तो inlet pipe जो होता है Geyser में जो पानी की टंकी होती है उसमें नीचे की तरफ नीचे होता है, और जो outlet pipe होता है वह ऊपर की तरफ होता है, जिससे कि पानी की टंकी जब तक नहीं भराएगी तब जब तक outlet pipe से पानी बाहर नहीं आएगा।
और यदि हम खाली Geyser को ऑन कर देते हैं, यानी कि हम यानी कि हम Geyser के दोनों वाल्व कनेक्ट कर दिया और दोनों वाल्व को ऑन करने के बाद तुरंत बाद यदि हम Geyser को ऑन कर देते हैं, Geyser के outlet pipe से पानी बाहर आने से पहले यदि हम Geyser को ऑन कर लेते हैं तो वह Geyser सूखे में ऑन हो जाता है, यानी कि Geyser की टंकी खाली होती है।
पूरो भरा मन में।
और यदि वह Geyser ऑन हो जाता है तो उसमें जो Geyser में जो हीटिंग एलिमेंट होते हैं वह वह हीटिंग एलिमेंट उड़ जाते हैं या फिर ख़राब हो जाते हैं सूखे में चलने के कारण। तो इसीलिए जब तक Geyser के आउटलेट से पानी नहीं आता है तब तक हमें Geyser को ऑन नहीं करना चाहिए। और आपने यदि देखा होगा कि Geyser में दोनों पाइप की जगह वाल लगाते हैं, एंगल वाल लगाते हैं, जो कि इनलेट पाइप की जगह पर भी एंगल वाल लगाते हैं और outlet pipe की जगह पर भी एंगल वाल लगाते हैं। और बहुत सी जगह पर देखा होगा कि, कि सिर्फ इनलेट पाइप की जगह ही एंगल वाल लगा हुआ है और outlet pipe की जगह एंगल वाल लगा हुआ नहीं है, क्योंकि outlet pipe में हमें कभी भी एंगल वाल लगाने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जो इनलेट पाइप होता है वह टंकी से कनेक्ट होता है। यदि हम इनलेट वाल्व नहीं लगाएंगे तो जब हमें Geyser खोलने की आवश्यकता होगी या फिर जब हमें Geyser का inlet pipe खोलने की आवश्यकता होगी तो उस समय हम पानी को बंद नहीं कर सकते हैं। टंकी खाली करने के बाद ही जो पानी की टंकी भरी हुई रखते हैं छत के ऊपर, वह टंकी खाली करने के बाद ही हम Geyser का इनलेट खोल सकते हैं। यदि हम पहले खोलेंगे तो इनलेट की जगह से पानी लीकेज हो, पानी निकलेगा और टंकी खाली हो जाएगी। और outlet pipe में हमें एंगल वाल की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जब हमें यदि नल चेंज करना है, जो हॉट वाटर का नल होता है उसे चेंज करना है, तो हम Geyser का इनलेट वाल्व यदि हम बंद करेंगे तो जब हम Geyser का इनलेट वाल्व बंद करेंगे तो उस समय Geyser के आउटलेट से पानी आना भी बंद हो जाएगा, क्योंकि Geyser के आउटलेट में जो पानी आता है वह Geyser में जो पानी की टंकी भरी हुई होती है, जो Geyser के अंदर टंकी होती है, तो उस टंकी के ओवरफ्लो से ही Geyser के आउटलेट में पानी आता है। तो इसीलिए जब हम Geyser का इनलेट वाल्व बंद कर देंगे तो उस समय Geyser के आउटलेट से पानी भी आना बंद हो जाएगा, जिससे कि हम जिससे कि हम Geyser के outlet pipe को भी आसानी से खोल सकते हैं। जो हॉट वाटर का नल होता है यदि हम उसे चेंज करना है तो उसे भी हम आसानी से चेंज कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कि हमें Geyser में इनलेट और आउटलेट वाल्व को कब बंद करना चाहिए और कब ऑन करना चाहिए। तो Geyser में इनलेट और आउटलेट दोनों वाल्व को हमें कभी भी बंद नहीं करना चाहिए, दोनों वाल्व को हमें हमेशा ही ऑन ही रखना चाहिए, क्योंकि जब यदि हम आउटलेट वाल्व को बंद कर देते हैं तो उस समय आउटलेट वाल्व से पानी आना बंद हो जाता है, यानी कि हॉट वाटर आना बंद हो जाता है, जिससे कि नल में पानी भी आना बंद हो जाता है। और यदि हम इनलेट वाल्व को बंद कर देते हैं तो उस समय पानी, ठंडा पानी जाना भी बंद हो जाता है और आउटलेट से गर्म पानी आना भी बंद हो जाता है। तो उस समय यदि हम Geyser में दोनों वाल्व में से यदि कोई सा भी वाल्व बंद करके यदि Geyser को ऑन रख ऑन करते हैं तो उस समय गर्म पानी के नल में पानी आना बंद हो जाता है। यानी कि जब हम Geyser को ऑन करते हैं तो उस समय हमें Geyser में दोनों ही वाल्व को ऑन रखना होता है।
और अब बात कर लेते हैं कि हमें Geyser ko kab on करना चाहिए। तो यदि स्टोरेज Geyser है तो उसे नहाने से पहले हमें 15 से 20 मिनट पहले ऑन कर लेना चाहिए। और यदि स्टैंड Geyser है तो उसे नहाने से पहले एक या दो मिनट पहले ऑन कर लेना चाहिए। और नहाने के तुरंत बाद Geyser को ऑफ कर लेना चाहिए। और यदि स्टोरेज Geyser है और यदि आप नहाते समय Geyser को ऑन नहीं रखना चाहते हैं तो स्टोरेज Geyser को आप नहाने से पहले 15 से 20 मिनट पहले या आधा घंटा पहले ऑन कर लेना चाहिए। और नहाते समय आप Geyser को ऑफ करके नहा सकते हैं, जिसमें कि Geyser में जो स्टोरेज होता है यानी कि जितने लीटर का स्टोरेज होता है, जैसे कि छः लीटर, दस लीटर, पंद्रह लीटर, तो उतना पानी 20 मिनट या फिर आधे घंटे में गर्म हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह से आप Geyser का यूज कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं। तो इसमें मैंने Geyser को कैसे उपयोग करते हैं इसके बारे में डिटेल में बता दिया है। यदि इसमें भी कोई आपको डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लेना।